आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बैगन का भरता, एकदम भट्टी फ्लेवर वाला, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। नमस्कार दोस्तों, Mammy Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। बैगन का भरता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 2 बैगन लिए हैं, इन्हें अच्छे से धोकर पोंछ लिया है। अब हम बैगन में ऊपर से नीचे तक कट लगाएंगे, लेकिन नीचे से ये जुड़ा रहना चाहिए और इसे अच्छे से खोलकर चेक कर लेंगे। इस तरह के हम बैगन पर 3 कट लगा लेंगे। जहाँ पर हमने कट लगाए हैं वहाँ पर हम लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और हरी मिर्च डाल देंगे। जब बैगन के साथ ये लहसुन और हरी मिर्च भुनेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। ये देखिए, हमने इस तरीके से बैगन को तैयार कर लिया है। अब हम इसमें सरसों का तेल लगा देंगे। सरसों की तेल की जगह आप कोई और तेल का भी यूज कर सकते हो, लेकिन सरसों के तेल से खुशबू बहुत अच्छी आती है। हमने गैस पर एक जाली रख दी है और इस पर हम बैगन को रख देंगे, इसे भूनने के लिए छोड़ देंगे। इधर हमने 3 टमाटर लिए हैं, इनको भी गैस में जाली के ऊपर रख देंगे। बैगन और टमाटर को हम उलटते पलटते भून लेंगे, जिससे अच्छे से भून जाएंगे। बैगन भून गया है, 7 से 8 मिनट के करीब लगा है। बैगन को हमने निकाल लिया है। अब हम टमाटर को भी उलटते पलटते भून लेंगे। टमाटर भी हमारे भुन गए हैं। अब हम बैगन का छिलका हटा लेते हैं। बैगन का ऊपर वाला पार्ट निकाल लेंगे। अब इसे खोल लेते हैं। बैगन को चाकू से अच्छे से चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो मैशर से भी मैश कर सकते हो। बैगन को मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है, इसे एक बर्तन में रख देंगे। इसी तरह हम टमाटर के भी छिलके निकाल लेंगे। टमाटर का भी ऊपर वाला पार्ट इसे निकाल लिया है, ये हार्ड होता है। अब हम टमाटर को भी चाकू से चॉप कर लेंगे और इसी के साथ हम जो हमने बैगन में लहसुन हरी मिर्च को डाल रखा था उसको भी हम चॉप कर लेंगे। बैगन टमाटर सब तैयार हो गया है। अब हम भरता बनाते हैं। भरता बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है, जिसमें मैंने 3 से 4 चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। धुआं आने तक गरम कर लेंगे। गरम होने के बाद हम गैस को टेम्परेचर बंद कर देंगे। 1 चम्मच जीरा डाल देंगे और गैस को ऑन कर देंगे। जीरा हमारा हो गया है। यहाँ पर मैंने 3 दाने प्याज का बारीक चॉप किया है। अब इसको हम डाल देंगे। प्याज को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पर कर दीजिएगा। आप सरसों के तेल की जगह कोई और तेल का भी यूज कर सकते हो जो आप खाते हो।
अब इसमें अदरक डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें मसाले डालेंगे। 2 पिंच हल्दी, 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच सब्जी मसाले और स्वादानुसार नमक डाल देंगे
और इसे मिक्स कर लेंगे।
अब हम यहाँ पर टमाटर, लहसुन व हरी मिर्ची जो इसी में काट रखी थी उसको डाल देंगे।
अब इसमें थोड़ा पानी डालकर इसको 4 मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे हमारा मसाला अच्छे से पक जाएगा। और 4 मिनट हो गए हैं, मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। हम इसमें डालेंगे बैगन, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और हमने ये बैगन के भरते को 10 मिनट तक भुनना है, तभी बढ़िया टेस्ट आएगा। केवल मिक्स करने से अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। पहले हम इसे खुले में 5 मिनट भूनेंगे, उसके बाद ढककर इसे 5 मिनट तक भूनेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम लो कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा पानी डालकर इसको 4 मिनट के लिए पकाएंगे, जिससे हमारा मसाला अच्छे से पक जाएगा। और 4 मिनट हो गए हैं, मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। तो हमने इसे बीच में 1-2 बार चला लिया। बैगन का भरता तैयार है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके 2 मिनट और पकाएंगे। ये लीजिए, हमारा बहुत ही टेस्टी बैगन का भरता तैयार हो गया है। इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए रोटी पराठे के साथ। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।